जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सूत्र द्वारा द्विघात समीकरण को हल करना सिखाएँगे। तो द्विघात समीकरण को हल करने का जो सूत्र है वो ये है, x बराबर minus b plus minus root b का square minus four A C और इन सब का बटे टू ए। अब आइए जानते हैं कि ए बी सी क्या है। ये जो समीकरण है इसको मानक रूप में लिखेंगे तो इस तरह लिखेंगे, A x square plus minus B x plus या माइनस सी बराबर जीरो। अब ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है। एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, एक्स का गुणांक बी है और सी अचर पद है। अब यहाँ इस द्विघात समीकरण में ए बी सी क्या है, देखिए ए बराबर कौन है, ए बराबर है तीन। इसकी तुलना जब हम इससे करते हैं तो ए की जगह पर क्या है, तीन है, बी की जगह पर क्या है, माइनस चौदह है, चिन्ह सहित आपको लेना है माइनस चौदह, और सी बराबर किसके है, प्लस आठ के। तो ए बी और सी का मान हमें यहाँ प्राप्त हो चुका है। अब इसका मान हम यहाँ पे रख देंगे तो हमें x के दो मान प्राप्त होंगे। देखिए ये द्विघात समीकरण है यहाँ, इसलिए x के दो मान आपको मिलेंगे। एक बार आप प्लस रख करके हल करेंगे तो आपको एक मान मिलेगा, उसके बाद आप माइनस रख करके हल करेंगे तो दूसरा मान मिलेगा। तो चलिए हम इसे हल करते हैं। तो x बराबर माइनस बी कितना है, माइनस चौदह है, प्लस माइनस रूट बी का स्क्वायर, बी कितना है माइनस चौदह, तो इसका स्क्वायर माइनस चार गुणे ए कितना है तीन गुणे सी कितना है आठ, सबके बटे दो ए, दो गुणे ए कितना है तीन। तो x बराबर, अब यहां हल करेंगे, माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे, माइनस गुणे माइनस तो हो जाएगा प्लस प्लस चौदह प्लस माइनस रूट के अंदर हल करेंगे, माइनस चौदह का वर्ग करेंगे, चौदह गुणे चौदह एक सौ छियानवे होता है, प्लस एक सौ छियानवे आएगा, माइनस का वर्ग करेंगे तो प्लस में उत्तर आएगा। यहां हल करेंगे, चार तिहाई बारह, बारह अट्ठे छियानवे, माइनस छियानवे बटे दो तिहाई छह।
X बराबर चौदह प्लस माइनस रूट के अंदर घटाएँगे एक सौ छियानवे में से छियानवे गए तो सौ बचा बटे छ। अब यहाँ सौ का आप वर्गमूल लेंगे। ये चिन्ह क्या कह रहा है कि सौ का वर्गमूल लीजिए, अब ये रूट का चिन्ह हट जाएगा। तो x बराबर चौदह प्लस माइनस सौ का वर्गमूल लेंगे तो क्या आएगा? दस आएगा। दस गुणे दस बराबर सौ होता है, सबके बटे छ। तो अब यहाँ x बराबर आया चौदह प्लस माइनस दस बटे छ। एक बार आप प्लस चिन्ह लीजिए तो x का मान आएगा, फिर एक बार आप माइनस चिन्ह लेंगे तो वहां से भी आपको x का मान मिलेगा। तो x के दो मान मिलेंगे। चलिए यहाँ पे प्लस चिन्ह प्लस चिन्ह लेने पर तो x बराबर जब प्लस चिन्ह लेंगे तो चौदह प्लस दस बटे छ, चौदह और दस हो जाएगा चौबीस बटे छ, तो बराबर क्या आएगा? छह चौके चौबीस। तो x बराबर क्या आया? X बराबर आया चार। तो x का एक मान प्राप्त हो गया आपको। अब एक बार हम माइनस चिन्ह लेंगे, माइनस चिन्ह लेने पर तो जब माइनस चिन्ह लेंगे तो x बराबर क्या होगा? चौदह माइनस दस बटे छ, चौदह में से दस गए चार बटे छ। अब भाग करेंगे, दो दूना चार, दो तिहाई छ, तो बराबर क्या आया? दो बटे तीन। तो x बराबर क्या आया? दो बटे तीन। तो ये x का दूसरा मान है, दो बटे तीन। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि यक्स के दो मूल प्राप्त हुए हैं, यक्स के दो मान प्राप्त हुए हैं, एक है चार, दूसरा है दो बटे तीन। तो सूत्र के माध्यम से आप भी इसी तरह से द्विघात समीकरण को हल कर सकते हैं। इस सूत्र को Sridharacharya का सूत्र भी कहा जाता है। Sridharacharya एक महान गणितज्ञ थे जिन्होंने इस सूत्र का प्रयोग करते हुए द्विघात समीकरण को हल किया था। तो इस सूत्र को आपको याद कर लेना है। उसके बाद में जो समीकरण दिया गया होगा उसको इससे तुलना करके ए बी सी का आप मान निकाल लेंगे,
फिर इस सूत्र में ए बी सी का मान रखेंगे।
और हल कर लेंगे। एक बार प्लस लेंगे तो पहला मूल ज्ञात होगा, उसके बाद माइनस चिन्ह लेंगे, फिर दूसरा मूल ज्ञात हो जाएगा। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके समझ में आया होगा। हमारे चैनल GYAN KA SAGAR को सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।